ऐश केचम एक ऐसा ट्रेनर जिसने अब तक टेन रीजन्स ट्रैवल किए हैं एंड उसमें से उसने अलोला एंड गिलार रीजन को जीता है एंड वो अलोला का चैम्पियन है एंड गिलार का भी चैम्पियन है। और इन सफ़र के दौरान उसको बहुत सारे पोकेमॉन्स मिले एंड वो बहुत ही इम्प्रूव होता गया एंड धीरे धीरे वो बहुत ही इम्प्रूव होने लगा एंड आखिरी में उसने लियोन को हरा के गिलार रीजन का चैम्पियन बन गया एंड उसके बाद वो चैम्पियन बन जाता है एंड अपने होम टाउन पैलेट शहर वापस लौट जाता है एंड कुछ दिनों तक वो वहीं रहता है। बट कुछ दिनों बाद प्रोफेसर ओक ऐश को अपने लैब में बुलाते हैं एंड कहते हैं कि ऐश कुछ दिनों में एक चैम्पियनशिप होने वाली है और इसमें सारे Pokémon चैम्पियंस हिस्सा लेंगे और तुम भी अलोला एंड गैलार रीजन के चैम्पियन हो तो तुम भी इसमें हिस्सा ले सकते हो। तो ऐश कहता है हाँ प्रोफेसर ओक, मैं इसमें ज़रूर हिस्सा लूँगा एंड ज़रूर जीतूँगा। तो फिर प्रोफेसर ओक कहते हैं कि ये लीग बहुत ही टफ होने वाली है, तुम इसे अपने सबसे खतरनाक एंड जो खतरनाक बैटल होने वाली है सबके बीच, तो तुम तैयार रहना। तो फिर ऐश अपने पोकेमॉन्स के साथ ट्रेनिंग करता है एंड जो ऐश के मेन पोकेमॉन्स हैं चारिज़ार्ड एंड ग्रेनिंजा, वो भी बहुत ही ट्रेनिंग कराता है, ऐश उनको बहुत ट्रेनिंग कराता है। एंड प्रोफेसर कहते हैं कि तुम ऐसे ही इस लीग में हिस्सा नहीं ले सकते, तुम्हें सबसे पहले अपने जो पुराने राइवल से सबसे भिड़ना होगा एंड सबको हराने के बाद तुम इस चैम्पियनशिप के लिए प्रिपेयर हो जाओगे। तो फिर ऐश उन सारे रीजन्स में वापस जाता है जहाँ वो पहले गया है एंड एक एक करके सारे राइवल्स एंड सारे जिम लीडर्स को हरा देता है एंड बहुत ही स्ट्रांग बन गया है। हमारा ऐसा वो नहीं है जो कि पहले हर रीजन में हारता था, अब वो ऐसा ट्रेनर बन चुका है जो कि किसी भी Pokémon एंड किसी भी ट्रेनर को बहुत ही आसानी से हरा सकता है एंड उसने बहुत ट्रेनिंग की है। तो फिर फाइनली आफ्टर टू मंथ्स ये uh, जो Pokémon चैम्पियंस लीग है ये कैंटो रीजन में हो जाती है विरिडियन शहर में स्टार्ट। और ऐश वहाँ जाता है एंड वो सारे Pokémon चैम्पियंस से वापस मिलता है, like Cynthia, Diantha, Elder and many more. और वहाँ ऐश के सारे कंपेनियंस ऐश को भी आ, मतलब चीयर करने आए थे, बट सरीना को छोड़ के वहाँ सब लोग आए थे, Misty, Brock, Dawn, but only Serena missing थी। तो फिर ऐश ने इसको इस चीज़ को सोचा कि सरीना क्यों नहीं आई, बट जो ऐश की मॉम है उसने बोला कि तुम अभी Pokémon चैम्प लीग में फोकस करो, बाद में तुम सरीना से मिलने जाना। तो फिर ऐश कह ऐश सोचता है कि हाँ यही बेटर होगा। तो फिर Pokémon चैम्पियंस लीग शुरू हो जाती है एंड इसमें सारे लोग बहुत ही स्ट्रांग हो चुके थे, जो चैम्पियंस थे वो अब बहुत स्ट्रांग हो चुके थे एंड बैटल स्टार्ट हो जाती है। एंड ऐश पहले में एल्डर से भिड़ता है, बट एल ऐश एल्डर को बहुत आसानी से हरा देता है। एंड दूसरी तरफ सिंथिया एंड जो स्टीवन है उनके बीच बैटल होती है जिसमें सिंथिया उसको हरा देती है। एंड ऐसे बैटल चलती रहती है चलती रहती है। एंड जो चार चैंपियन सेमीफाइनल्स में एंटर करते हैं वो रहते हैं Ash, Cynthia, Diantha and Leon. And first battle जो होती है वो होती है ऐश वर्सेस लियोन के बीच, जिसमें कि बहुत ही टफ मैच होती है। लियोन कहता है कि तुम पिछले बार से बहुत स्ट्रांग हो चुके हो एंड जो एंड ऐश कहता है कि हाँ तुम भी बहुत, एंड ऐश कहता है कि आप बहुत ही स्ट्रांग हो चुके हो लियोन। देन दोनों के बीच बैटल होती है, बट आखिरी में ऐश उसे जीत जाता है अपने फाइनल Pokémon चारिज़ार्ड की मदद से। और इन इस मैच में दोनों अपना गाइगेंटामैक्स कर देते हैं, बट आखिरी में हमारा ऐश का चारिज़ार्ड जीत जाता है। एंड दूसरी तरफ बैटल हो रही है सिंथिया एंड डियांथा के बीच, जिसमें सियान सिंथिया का जो लास्ट Pokémon है गारचॉम्प, वो मेगा इवॉल्व होके बहुत ही टफ फाइट देता है जो गार्डेवायर को। बट जो गार्डेवायर एक फेरी टाइप है, जैसे कि आप सबको पता होगा कि, कि इसीलिए जो गारचॉम्प है उसके ड्रैगन मूव्स बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं कर रहे थे उसके गार्डेवायर को। बट जो गारचॉम्प था वो उसको फ्लेम थ्रोअर एंड थोड़े fire and water type moves आते थे। एंड जो सिंथिया का गारचॉम्प है आखिरी में आ, आ, मतलब आखिरी में एक फायर मूव जो कि था फ्लेम थ्रोअर या ऐसा कुछ बर्नअप जैसा था, उससे वो डियांथा को हरा देती है। एंड सिंथिया फाइनली फाइनल्स में पहुंच जाती है। एंड अब फाइनल्स होने वाली है जिसमें कि सरीना भी आ चुकी है ऐश से मिलने। एंड जो सरीना है वो ऐश से मिलने आ जाती है एंड जो ऐश है वो बहुत खुश हो जाता है। एंड सरीना ऐश से कहती है कि एंड मतलब पहले ऐश सरीना से कहता है कि तुम पहले क्यों नहीं आई, तो सरीना कहती है कि मैं तुम्हें ओनली फाइनल्स में चीयर करना चाहती थी। सो, इसीलिए ऐश बहुत खुश हो जाता है एंड सरीना चले जाती है वहाँ ऐश को चीयर करने। तो फिर ऐश और सिंथिया के बीच बहुत ही टफ बैटल होती है। एंड जो ऐश का लास्ट Pokémon बचता है वो रहता है ग्रेनिंजा, एंड जो सिंथिया का लास्ट Pokémon बचता है वो रहता है गारचॉम्प, एंड वो मेगा इवॉल्व हो जाता है एंड ग्रेनिंजा बॉन्ड इवॉल्व हो जाता है। बट लास्ट में हमारा ऐश ने उसको हरा दिया सिंथिया के गार्डेवायर को एंड फाइनली ऐश जीत गया। एंड इसके बाद ऐश जीत जाता है एंड कुछ बहुत साल हो चुके हैं, लाइक फोर या फाइव इयर्स हो चुके हैं एंड ऐश अब तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स का हो चुका है। और ट्वेंटी फाइव ईयर्स होने के बाद सरीना और ऐश की वेडिंग हो जाती है। एंड ऐश और सरीना की वेडिंग होने के बाद ऐश और सरीना बहुत ही खुश रहते हैं। सो गाइस, इस तरह होती है हमारी हैप्पी एंडिंग।